नमस्कार आगे इंग रहे न्यूस लाइन दिन भर की तमाम छोड़ी बड़ी कवरों के साथ मैं हूँ प्रिया सागर विस्तागी कवरों के और बढ़ने से पहले नजट आवदे आशके हेडलाइन्स पर कर्मा लोग सभा और कार्टे विधान से बहुत चुनाओ सम्तर होने के बाद सबी बूतों के EVM और वीवी पेट को प्रिच ग्रहा में रखा गया सुरक्षे तादिकारियों और दुमिन राज़तिक दलों के प्रत्मीलिधियों के वस्तिती में किया गया सी जार जून को होगी मदगन्ना अर्दर शैनिक बलों के निकलानी में है स्ट्रॉंग रूट शहरी चेत्र के लोगों को मतान के प्रतित जागरूप करने को लेकर नगर्ठाना के और से निकाली के फ्लाग मार्च नगर्ठाना प्रभारी ने बर्चवर के श्रांधी पुन बाहौल में मतान करने की लोगों से की अपीर 25 पई को होना है मतान जिला कांगर्स कमीडी के और से जिला कार्यालाई में मनाई गई पूर्व प्रधार बच्शिश्वर के राजीव गांधी की पूने दिपी जिला परमाली अपन करते में किया लिया नवन कहा दिपंगत राजीव गांधी ने इसकी ये खिये थी क्ली विकास के कारिये जिला खरनन परदादिकारी ने बालु माफियाओं को दीचे तावने कहा वैद बालु के कारोबार से करे परहेज नहीं तो नाप दिये जाएंगे सारे बालु माफिया अब खबरे मिस्तार से कोडर्मा लोग सभा और गांडे विदान से बाउप चुनाओं के प्रत्याश्यों के किस्पत का पैसला EVM में कैड हो गया है जिसें डीसी नमन प्रियेस लगड़ा और एस्पी दिपा कुमार्श शर्मा समित करी अविकारियों के मौदूद्धी में बोडों के स्ट्रॉंग रूम में प्रतियाश्यों के सामने सील कर दिया गया और अब चार जून को स्ट्रॉंग रूम फिले का इंदजार रहेगा और प्रत्याश्यों के किस्मत का पैसला सामने आएगा कोडर्मा लोगसभा और गांडे उप्चुना के प्रतियासियों के प्रतिनीधियों के सामने मंगलवार को बोलो के स्ट्रॉंग रूम को सील किया गया बताया गया कि कुडर्मा लोक सभा और गांडे विधान सभा के प्रत्यासियों के किस्मत का फैसला सोंबार को EVM में कैद हो गया जिसके बाद EVM को बोडो इस्तित स्ट्रॉंग रूम में लाया गया यहां सारे राजनितिक दलो के प्रतिनिध्यों के मौजूद्गी में इससे सील किया गया इस दोरान मालिक एराजस याताव राजस सिन्ना भाजपा की जीलाध्यक्स महारेदू में जीलाध्यकस अंजेसिंग कॉंग्रेस के नीटा स्ट्रॉंग रूम में मौजूद थे पर दीपक कुमार सर्मा समेट कही अधिकारी भी मौजूद थें डीसी ने कहा कि सारे वियंग सुरक्षित आ चुके हैं स्ट्रॉंग रूम को अर्थ सैनिक बलो के निगरानी में रखा गया चप्पे चप्पे पर अर्थ सैनिक बलो के जवान प्यानात हैं सब्सक्राइब करना रखता है उसके अपरणिंग 61.90 रहा है और सभी जो हम लोगों को प्योडायरी प्राप्त होता है और उससे भी डेटा एंट्री हो रहा है तो कि आज शाम का फाइलाइस होता अलाकि इसे बहुत जादा विरियेशन नहीं होता है तो 61.90 को एक पुष्ट साफडा के तोर को नहीं ना सकते हैं सर भरकटा और कोडर्मा विधान सबाद से क्या एवियम सारे आगे है जो आने थे सब्सक्राइब कर आगे है और आज प्लस वन अर्राइवल था कुछ पोलिंग स्टेशन के गामा के से लिए और दैविनु के तो वह भी आचुगे आग कि अगरे आगे प्रशासर के लाव प्रति बंद लगारे के बाव जोद गिरिटी जले के नदी घाटों से बालु माफ्याओं की द्वारा बालु का अवयर उत्खाने कारिये थम नहीं रहा जहां एक और काफ़ी अर्से से उसरे बचाओ अवयार चलाया जा रहा है तो वही बालु माफ्याओं ने उसरी बरबात करों का लक्ष्य निर्खाई करिया है जिलखरन पदादिकारी शत्यजीत सिंग ने दी है बालु माफ्याओं को कड़ी चेतावनी दी है नहोंने हुट्टी वजार इस्थिक कारियालाई में मीडिया से बात चीत की असल में प्रशासन के लाख प्रतिपन लगाने के बावजूद गिरिड़ी जिले के नदी घाटों से बालु माफ्याओं के द्वारा बालु का अवैद उत्खनन कारिये थम नहीं रहा जहां एक और काफी अर्से से उसरी बचाओ अभियान चलाया जा रहा है तो वहीं बालु माफ्याओं ने उसरी बरबाद करों का लक्ष्य निर्धारित कर लिया है अगर सिर्फ उसरी नदी की बात की जाए तो अवैद बालु उत्खनन से गिरिड़ी के अर्गागाट पू हो चुकी है और पूल का बेस काफी जरजर अवस्था में है जो निकट भविश्य में बहुत बड़े हाथसे की और इशारा कर रहा है वहीं सिहोडी नया पूल रेलवे ब्रीज शंकरचक रेलवे ब्रीज जर्यागादी दुखिया महादे पूल बकोईया जरका पत्थर रा नदी घाटों की बात करें तो सिहोडी, शंकरचक, पांडेडी, शास्त्री नगर, मठुका, बर्मोरिया, महेश्पूर, बडाकर समित कई नदी घाटों से बालु का अवैद उत्खनन किया जा रहा है वहीं गिरेडी जिला अंतरकत काको नदी, इर्गा नदी, सकरी नदी, इत्यादि कई नदीयों से बालु का अवैद उत्खनन किया जा रहा है, जिससे परियावरन पर घिशन संकट मनरा रहा है, साथी कटाओ होने से नदीयों की धारा मुड़ने का खत्रा बढ़ता जा रहा है, वहीं भू कटाओ बढ़ने से भुस्खलन जैसी आपदा होने का भी खत्रा बढ़ रहा है साथ ही जिन छेत्रों से बालु का उत्खनन हो रहा है वहाँ की आसपास की छेत्रों में भूचल इस्थर पर भी काफी बुरा प्रभाव पड़ रहा है इस संबन में गिरिडिज जिला खरनन पदादिकारी से पूछने पर बताया गया कि गिरिडिज हाटों की बंदोबस्ती के लिए प्रस्ताव हो चुका है अवैद उत्खनन के विरुद किये जा रहे कारवाई के संबन में जिला खनन पदादीकारी के द्वारा बताया गया कि अवैद उत्खनन के विरुद लगतार चापमारी की जा रही है तथा उत्खनन में समलिप्त लो की दर्च की गई है जिसमें अठारा लाग चालिस हजार चार सो रुपए का जुर्माना भी लगाया गया है आगे भी बालू एवं अन्य खनीज के अवैत उत्खनन के विरुद कड़ी कारवाई की जाएगी गरिडी जिला अंतरगर्थ प्राप्ट सुषना के अनसार और बायोक नुदे के अधिशा अनसार लगाता है हम लोग छापी मारी अभ्यान चला रहे हैं चाहे बालू का हो चाहे वो पत्थर का हो पत्थर में हम लोगों नापी करके लगबग 27 लोगों को डिमांड इशू किय है और वालू से रिलेटेड हम लोग जो है मुच्छे वालू घाटों का तो जो निगम के द्वारा भेजा गया तो उसको आक्षिन करके निगम पे संचाला ने तू भेज दिया गया है मौनसून अभी आने वाला है तो हम लोगों ने स्टॉक याड़ वालों से भी एक असल में परसासन के लाग पर्टी बन लगाने के बावजूद गिरीडी जिले के नदी घाटों से बालू माफियाओं के दुवारा बालू का अवैदू करनन धम नहीं रहा है जहां एक और क्लाफी अर्से से उसरी बचाओ अभियान चलाया जा रहा है तो वही बालू माफि इस बार नहीं बच पाएंगे गिरीडी के बालू माफिया जल दिलेगी बालू माफियाओं पर न्यूज लाइन के लिए मोहमत चांद गिरीडी मंत्री आलंगीर आलंगी गिरफतारी को राजनितिक साजस बताया जार्खन के पेजल एवं सुच्छता मंत्री मिथलेज ठाकुर ने मंत्री आलंगीर आलंगीर आलंगी गिरफतारी को राजनितिक साजस बताया जार्खन के पेजल एवं सुच्छता मंत्री मिथलेज उन्हें मंत्री आलमगीर आलम की गिरफतारी को राजनितिक साजिस बताया। उन्होंने कहा चुनाओं को प्रभावत करने के लिए केंद्र के इशारे पर उनकी गिरफतारी की गई। उन्होंने कहा इंडिया गडबंदन जार्खन में 14 के 14 सीट जीतेगी और भाजपा सुन्ये पर आउट होगी क्योंकि जनता भाजपा के फूट डालो राजगरों की नीति को भली भातित समच चुकी है। कंत्री मिध्रेस ठाकूर सोमवार को देश शाम धनबाद पहुंचे। यहां यूनियन क्लब में प्रेस वार्तम में उन्होंने कहा कि इंडिया गडबंदन के कॉंग्रेस प्रत्यासी अनुपमा सिंग भारी बहुमत से जीत दर्श करने की बात वहीं इस माके पर उन्होंने कर लिये होंगे अभी तक मैं तो कहूँगा कि कहीं कोई लड़ाई नहीं एक तरफा अब सभी वर्क के लोगों ने यह मन बना लिया है कि हमें विकास के नाम पर वोट करना है हमें अपने हकादिकार के नाम पर वोट करना है हमारी जो आस्था के साथ खिलवार किया जा रहा है उसका हमें जवाब देना है हमारे सम्मिधान को बदलने की जो बात की जा रही है उसका हमें जवाब देना है हमारे लोगतंत्र को जो कमजूर किया जा रहा है उसका जवाब देना है और सब कुछ अगो मिला दिया जाए तो आप देखेंगे कि इंडिया गटबंधन प्रचंड बहुमत से यहां धनबाद लोग सभा में आजीत का परचम लहराने जा रहा है और पूरे राज और पुदे देश के पुरिफिक्ष में भी देखेंगे कि दो सो कांकड़ा पार नहीं करेगी भारती जब्सक्राइब रस्टा चार के हमेशा हम रहे हैं विरोधी रस्टा चार पर हमारा जीरो टॉलरेंस रहा है हमेशा लेकिन इसमें मैं यह भी कहना चाहू होगा कि हमारे मानने मंत्री आलमगीर साहब CLP लीडर के पीएस के नोकर के आवास से धन पकड़ा जाना और एडी के समवन पर पहले समवन पर उनका उपस्तित होना दूसरे दिन भी उपस्तित होना एडी का सहयोग करना और एंच चुनाओं के वक्त उनकी किरफतारी कहीं न कहीं से सक की सुई जाती है जो केंदर में बैठी सरकार है उसके उपर और ये कहने में थोड़ा भी ही चक मुझे नहीं है कि ये जो गिरफतारी है ये राजनितिक गिरफतारी है और केंदर में जो बैठे हुए आका उनके इशारे पर ये गिरफतारी की गई है नहीं तो जिस तरह से अलंगिर साहब सहयोग कर रहे थे आज कंग्रेस के CLP लिडर हैं मंत्री हैं आज चुनाओ को प्रभावित करने के लिए उनके रफ्तारी की गए है अन्य था चुनाओ के बाद भी आज सुप्रीम कोट वैसे लोगों को आज के जिरिवाल साहब देख लेजिए जो मुख मंत्री हैं इडिली के एक साधू सिंग जो पंजाब प्रांत के मंत्री बर्सों से जेल में बन थे उनको इस लोग तंत्र में जो हमारा संबेदानी का दिकार है उसको देखते हुए सुप्रीम कोट पी जमानत में रिहा करने का निरने लिया और वही एडी आज 15 द और यह तीन सीट और मैं हवा हवाई बात नहीं करता हूं चार सो पार की बात नहीं करता हूं कि तीन सीट भी इंडिया गडबंधन के खाते में जाएगी आप इसको नोड करने के लिए लगाया गया तो भी तानात किये गए बुड़ो इस दिक वर्जग्री में सुंपा शाम से ईवी एम और वीवी पेट को जमा करने का सिलसला सुरू हो गया कोडनमल उल्ग सभा और कांडी विधान सभा उन चुनाओं की समाप्ति के बाद तमाम मद्दान कर्मी चुनाओं सामंगरियों को जमा करने के लिए पहुचने लगे इस दौरान काफर संख्य में कर्मीयों को ईवी एम और वीवी पेट को रिसीव करने के लिए लगाया गया है बताया गया कि यहाँ सिलसला रात भर चलेगा वर्जग्री की सुरक्षा में काफर संख्य में पूलीस को भी तैनाद किया गया है कई वरी अधिकारी भी पूरी व्यवस्था पर नजर बना हुए है अब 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 तो चलाए चोड़े से ब्रेक का परेके बाद जल्द आटे कुछ और फबरों के साथ बर्गंडर स्थित बजरंग टावर में खुल गया दा आर्लूक शलून का ब्रांच हमारे यहाँ प्रोफेशनल ब्यूटी इस्टियन और हेर ड्रेसर एवं अन्य सर्विस के लिए प्रोफेशनल स्टाफ के द्वारा कारिये कराया जाएगा हमारे यहाँ लॉर्याल, सियाव वेटर, बेला, लोटस, O3 प्लस इत्यादी प्रोफेशनल प्रोड़क्ट के द्वारा काम किया जाता है साथ ही हमारे यहाँ हेर स्पा, मैनिक्योर, पेडिक्योर, हेर कट, ब्राइडल एवं गुरूम मेकप, स्ट्रेटनिंग, स्मूथिंग, बुटॉक्स, नैनो, प्लस्टिया, स्कीन एवं हेर से रिलेटिग, सभी प्रकार का समझ्याओं के निदान किया जाता है साथ ही महंदी मेकप की पूरी व्यवस्था की गई है अभी हमारे सलून आने पर आपको बंपर कॉम्बो ओफर, दस सर्विस का लाब मात्र 1199 में मिलेगा वहीं ब्राइडल मेकप पर 20% का ओफर दिया ज़ा रहा है तो देर किस बात के एक बर हमारी ब्रांच में पधारे और सिवा का मौका दे हमारा पता है बरगंडा पाउर हाउस रोड बजरंग टावर हमारा मुबाइल नंबर है 854 00-03571 0653-2356-150 आपके शहर गिरेडी में खुल गया है बहुत ही खुबसूरत अंदाज में आपके हर प्रकार के आयोजन की समुझित व्यवस्था के साथ जैसे शादी विवहा, रिंग सारमनी, बज़े पार्टी हर प्रकार के छोटे बड़े पार्टी के आयोजन के लिए बिलकुल सही जगा हमारे यहां आपको मिलता है हजार से बारा सो लोगों के छमतावाली जैपूर्या गार्डन बैंक्वेट एंड मेरस हाल मेसु सजित, एसी कमरें, शांदार पार्टी हॉल, पार्क, आर्टीफीसेल ज़णना, विशाल किचन, सभी प्रकार के व्यंजनों को बनाने वा सर्व करने के सभी बरतन, फैंसी टेबल कूरसिया, पार्किंग के अच्छी व्यवच्च था, 2400 घंटे बिजली पानी, वाइ पार्किंग स्टार्ट नाओ, हमारा पता जैपूरिया गार्डन साथ नमर रोड, भारत पेट्रोल पंप के सामने, निकट डूमरी रोड, पोल्डी हाग गिरिडी, अधिक जोयनकारी के लिए स्क्रीन में दिये नमर पर कॉल करें, नर्सिंग के चेत्र में गिरिडी के पानियता प्राप्त, बारवी पास छात्र छात्राओं के लिए मेडिकल के छेत्र में सुनहरा अफसर, जीडी बगेडिया नर्सिंग स्कूल में सत्र दोहदर चौबिस बच्चिस के लिए नमंगन प्रार्म है, तो देरिक इस बात की बाहर जानी से बची और अपने सब भी दी जाएगी 65,000 पर एर और डेज कॉलर्स बालों के लिए 60,000 पर एर, तो देर किस बात की आईए हमारे यहां नमंकन प्रारम है, हमारा पता है बोड़ो पचंपा रोड जीडी बगेडिया गिरिडी कॉलिज रोड रेवी ब्रिज की समीप स्थित पावत्र होस्पिटर, जीले भर में लोगों को चिकित्सिया सेवा प्रदान कर रही है, यहां गिरिडी के जाने माने प्रसित वा अनुभवी हटी वन नसरोग विशेशा किया, डॉक्टर रिती सिंभा की निगरानी में हटी फ्रैक्चर, नसरो, आधी का बहतर इलाज किया जाता है, यहां जर्नल फिजिसियन के सुविधा 24 खंटी उपलब्द है, जर्नल फिजिसियन, डॉक्टर, विकास, कुमार और डॉक्टर, अफ्ताव, अंसारी के द्वारा, मलेरिया, टाइफर, सर्दी, खासी, बु हमारा मोबाइल नंबर है, 9471194901, 6200242984, ब्रेक के बाद आप सुभी दर्शिबू का स्वागत है, तालताड के लखनपूर गाउं के पास के जंगल में एक मीर गाय अम्रित अवस्था में पाइए, इसके बाद वनकम आपके सुचना मिलते लिए खंटना स्टर पर पहु तारत आठाना छेतर के लखनपूर गाउं के समीप जंगल के पास मंगल वार को एक नील गाय मृत अवस्था में पाया गया, ग्रामनों द्वारा सुचना पाकर वन विभाग के वन रच्छी की टीम घटना स्थल पर पहुंचो और जांच पताल सुरुकी, वाके पर वन पाकर कुमारता थी, आधिया ने मृत नील गाय को कबजे में लेकर पोश्मार्टम कर उसी अस्थान पर गंठा कर दफना दिया, घटना को लेकर चान पिन शुरुकी, इस बाबत वन रच्छी दाउद आलम में आशनका जताय की आग्यात लोगों के द्वारा नील गाय को मा हो गई थी, इसकी सूचना मिलते ही धनवार पूर्ववधायक राजकुमार यादब बिरने पहुंचे और मिल्दकों के परिजनों से मिलकर उन्हें ठाड़स बंधाया, और कहा कि जाटन सरकार से मेंट के भरन पोर्षन की अपील भी जाये ही, गावों प्रिखंड अंदर इसकी सूचना मिलते ही परिजनों को धाड़स बंधाने धनवार पूर्वधायक राजकुमार यादब बिरने पहुंचे, कहा कि ये तीनों बच्चे आप लोग देख रहे हैं, मा बाप दोनों खोचुके हैं, अनात होचुके हैं, इनकी मा अपने बच्चों को पेट पालन के लिए माइका चुनने के लिए गई थी, जहां चाल धसने से दब कर मात हो गई, इसलिए हम जहारकर सरकार से मांग करते हैं कि ऐसे परिवार को भरन पोर्षन किया जाए, और मैं अपने तरब से इन बच्चों की पढ़ाई लिखाई भरन पोर्षन की वेवस्था, हम अप हमारी पार्टी भागपा माले 365 दिन 24 घंटा हमें सहल सुख दुख में खड़ा रहेगी, मौके पर बिर्ने मुख्या चंदन यादव, संजय पाश्वान, लटन यादव, नरेश कुमार, अभिनंदन कुमार, विश्वकार महा समित कई लोग उपस्तित थी, बहुत ही अफस हो चुका है, और इनकी माँ अपने बच्चों के पेट पालने के लिए धिवरा चुने गई ती, जहां से दब के मर गया, हम धारकन सरकार से भी मांग करता हूं, कि ऐसे परिवार को जो इस तरह से भरन पुसर इन बच्चों को है, सरकार इसकी देख भाल करें, और जो भी च है, विल फेर सुसाइटी के जरी कल्यान विवाग के जरी है, हम लोग चुनाओं के बाद इन तीनों बच्चों को जो भी अर्थिक सहता है कि या करवाया जाएगा, और मैं अपने तरह से इस बच्चों को जहां तक है, हर तरह से इनको पढ़ाए लिखाई से इनके खाने प 500,000 आप इस परिवार को मदद करें, इन बच्चों के एकांट में, ताकि इनको पढ़ाए लिखाने, खाने, पिने में किसी परकार का दिक्कत नहीं कॉर्व प्रधान मंत्री स्वर्गिय राजीव गांधी की पुन्यतित्री मनाई गई, इस आउसर पर जिला अध्याप्स धननजय सिंग ने कहा कि पूर्व प्रधान मंत्री ने इस देश को जो आज मुबाइल, इंटरनेट, लैपटॉप, जितने भी डिजिटल टेक्मिलोजी है जिसका उप्योग आज पूरी दुनिया कर रही है हमारे जन्नाय पूर संचार के खरांधी राजीव गांधी की ही देव है उन्हों नहीं इस साल की उम्र सीमा को घटाकर 18 साल उम्र में मतदान करने का अधिकार युवाओं को दिया था मौगे पर कारियकारी अध्यक्स 37 केडिया क्रिशन सिंग, मदनलाल विश्वदर्मा, मजु कुमारी, सुलेमान अक्तर, अमित सिन्ह, महमूद अली खान, यर्श सिन्ह, सर्फराज, गुलाम, मुस्तफा, राजी, रंजर, आदि मौजू थे धनबात जीला के दिला परिशत के सदर्शे विकास महतो ने एक प्रेस कॉन्फरेंस के दौरान जीबी कैसस के केंजे अध्यक्स जैराम खुबान महतो पंडिसानक साथ ते विक खुला चैलिंग दिया है, इसके साथ इनोंने एक वाइरल आडियो का अज़रे किया है, कहा है कि मेरा नाम बरनाव कर बोर देने की कोसिस की जा रही है। और अगर राच में फ्लेट मेरा नाम से नहीं निकला तो केंदे अध्यक्स जैराम खुबान महतो को अपने पार्टी से सामुई कुरूप से इस्तिपा देना पड़ेगा। विकास महतो ने बताये कि मेरा नाम बदनाम करों से वोट मिलने वाला नहीं है। अगर वो नहीं कर पाएं तो उनको भी अपना राजनीती से सन्यास लेना पड़ेगा। और यह बात मैं आप लोगों के माइधम से कहाना चाहता हूं कि इस तरह का जूटना पहला है। तो अपने बातों पर सच्चे हैं और जारखनियों के भावनाओं के साथ नहीं खेल रहे हैं। उनको साबित करना होगा कि राची में मेरा फ्रेक्ट है। और अगर नहीं है तो वो इस्तिफा दें। देखे इस पर मेरा क्या विचार है पूरा राइज देख रहा है और किस पार्टी का उपाध्यक्ष अभी निश्कासित हुआ है तीन साल के लिए तो पहले वह बताएं ना कि कितना अटैची उनको मिला है चुनाव लड़ने के लिए और धनबाद लोग सबागी शीट को बेचने के लिए जो कि उन्हीं के लोगों के दोवारा बताया जा रहा है उनके जो केंद्रियों पाध्यक्ष थे उनके दोवारा कहा गया है कि टाइगर लाए भाई के तो नहीं ने कहतो कि कक्राब भोट द देना होगा ना यह पंचाइच चुनाव जीला परिशद मुखिया का चुनाव नहीं है यह देश का चुनाव है और देश का चुनाव में आदमी को किसको भोट देना है देश हमारा कैसे आगे बढ़ेगा इस पर बात चर्चा परिचर्चा होने चाहिए लेकिन वह हमेशा मुद्दों से भटकाते रहे हैं और उसी पर चलते आएं तो पुना मेरा यह रहेगा कि जूट पे और जार्खन की भावनावों को मेंचने का काम जो है जैराम महतों बंद करें अच्छा एक बात बताईए कि अगर जैराम महतों का नाम लेकर हम चुनाव जीते हैं तो वह और मैं पूरूब कर दूंगा कि जैराम महतों ने कितने जगा बोला है कि विकास महतों चुनाव नहीं जीतना चाहिए तो आरोप परती आरोप तो लगता रहेगा लेकिन इसका क्या है कि आप आधार के साथ बात कीजिए तो यह रहोगा क्यूंकि आप किसी आज दल के अब अब तुम चलाएं छोड़े से ब्रेक का प्रेक के बाद जल दाटे कुछ और फ़परों के साथ श्रीविश्वनात नर्सिंग होम गिरीडी का मल्टी स्पेसिलिटिव हॉस्पिटल है इस हॉस्पिटल में डॉक्टर S की डुकानिया जर्णल सर्जरी एवं लैपरस्क की योजना के तहर एक परिवार को पांच लाग उपए तरका मुक्त स्वास्त भीमा दिया जा रहा है इस योजना के तहर स्रीविश्वनात नर्सिंग होम में लाज की सुविधा उपलब है इस नर्सिंग होम में आईसीओ की सुविधा भी उपलब है जर्णा मलेरिया रोगी के लिए बहतर इलाज वई हट्टी एवं नर्स रोगों से संबन्द भुटना प्रत्यरों पर कुलहा प्रत्यरों पर हट्टी रोग विशेशक्या डॉक्टर कासीद राजा के द्वारा किया जाएगा साथ ही E.R.C.P. ववस्था के द्वारा वाइल डप्तन स्टोन निकालने के लिए समुचत ववस्था स्रेविश्वनाथ नर्सिंग होम में मौजूद है हमारा पता है बरमस्या सवीरा रोड गिरिडी मुबाइल नमबर 70338645619955152065 आगया है आपके शहर गिरिडी में फिर एक बार धूम मजाने जी हां बड़ेगी शांतार अंदास में चल रहे हैं आपका अपना डिजनी लैंड मिला जहां आप अपने बच्चों दोस्तों वा परिवार के शंग आकर मिले में भरपोर मनुरंजन के साथ अपने घर के जरूरत का समार साथ सज्जावट, सिंगार वर सजने के शौकीन माताओं बहनों बननने मुने बच्चों के लिए तरहा तरहा के खेलोणी मुंबई का फेमर्स टैटू डिजाइन के साथ खाने खिलाने के शौकीन लोगों के लिए लजीज वेंजनों में हैद्रबादी मशालिदार चटपटी, चाट गोलगप्टी, बंबई का मशूर भेलपूरी और यम्मी आइस्क्रीम पालवर इतना ही नहीं और भी अधिक रुमांच से भड़ा मनुरंजन का आनंद लिने के लिए महिलाओं के पहले पसंद ककर चुंडी तारामाची के अलावे देशी विदेशी जूलों में ब्रेक डान्स और युवाओं को आगर्शत करता टोरा टोरा चुला बच्चों के लिए स्पेचसंद मिक्के माउस जंपिंग जंप आपका भरपूर मनुरंजन के लिए तयार है तो देट आ करे मिले का भरपूर आनंद लिने के लिए शाम चार बजे से राच्ची दस बजे तक मेला चारू है आनंद वा मनुरंजन का पता याद रखे दिस्न लैंड मेला श्वन सिनेवा हॉल की बगल में मेन रोड भंडारीडी गिरेडी गिरेडी पचंब रोड के बोडो में इस्थित स्रीसाई हॉस्पिटल हमारे यहां आयुस्मान भारती ओजना के तहर सभी प्रकार के रोगों के लिए चिकित्सा सेवा दी जाती है डॉक्टर सिक्ट्सको के द्वारा मरीज का सफ़ल इलाज किया जाता है जैसे डॉक्टर राजाईकुमार की द्वारा प्रतेक बूधवार, गुरुवार और रविवार को जन्नल फिजेशियन की सेवा दी जाती है डौक्टर महेंश कुश्वाहा के द्वारा हर महीने के पहले रविवार को हिरदैरोग से सम्भन्तित इलाज किया जाता है। डॉक्टर शाकेत नर्णोली यूरोलोजिस्ट मुद्र रोग विशेशग्य के द्वारा सप्ता के प्रतेक रविवार को सफलता के साथ इलाज किया जाता है 24 घंटे बिजली, आरो वाटर, लिफ्ट, स्ट्रेचर, एम्बुलेंस, स्वच सौचालाई, एसी वार्ट, वक्के बिन, मैडिकल, दवाखाना, हर प्रकार के जाज कि सुविधा के साथ छोटे बच्चों, नवजाज सिशू, महिला एवं वरिद मरीजों के लिए विशेश व आमना किरते हैं आपके अच्छे स्वास्त की, तो सेवा का लाब लेने के लिए हमारा पता है, स्रीसाई हास्पिटल, जीडी बगेडिया रोड, बोडो, पचंबा, गिरिडी, सबताहिक या महिने में बैटने वाले डॉक्टर साहाब का नंबर लगाने ही तू, 620-1560-554 प जागर लोगों से मुलाता है, स्वास्पा गडवन्दन सरकार की ना काम भी बताते हैं वे इंडिया गडवन्दन के प्रक्तियाश्य मधूरा महतों ने मंगलवार को टुंडी रोड के मोगिया मोड से जूरदार अभियान चलाया, ज्वारान पावर हाउस मोड, सरैयाडी, मोती महला, हिटला पीट, पहाडी, बर्वाडी, जगरी, कमल जूर, अंपा टान, परात भी आदिगाओं में, जो अगर लोगों से मुलाकात की, उनके साथ मुखे रोट से, सतर अभिधायक, सुदिप्यक, कुमार सोडू, पूपर विधायक, निजाम उतिन अनसारी, जला, कॉंगर्स कमेटे के कारियकारी अध्याक्ष, 37 केडिया, खार्खन मुक्ती मोड्शा के उपाध्याक्ष, अजीत कुमार पपको, शहनवाज अनसारी, इर्शाद अहमद वा सरकार की नकामी जैसे, रोजगार देने में और सफल का महकाई आदी के मूदे को खाया, बगायर की केंद्र में सरकार बदलने पर, इंडिया घरबंदर की सरकार की कारेंटी का भी रुपिक्रिटिया, जेमें जिला, युवा उपाध्यक्ष, फेर्डिन इंतिया, जामत के पूर्व मुख्यमंद्री हेमन सोरें की पत्नी कल्पना सोरें, उनके परिवार वालों से उप्चारिं मुलकात करने पहुची, जहां धर में उनका गर्म जोसी के साथ स्वागत किया और चुनाओं में सहियों के दिन्यवा दिया, जेमें जिला, युवा उपाध्यक्ष, फ इसलों पर चर्चा होगी, साथ ही गांडे विधान सवा उप चुनाओं पर भी बात शीटिके, वहीं चुनाओं में सहियों के लिए धन्यवाद्ती आ गया, आपको अपना अंशिरवाद लॉक कर भिया है, अब वो लॉक हो चुता है, और इसका जवाब आपको चार्जिन क अब चार माहने समय है चार माहने का परिवर्तम दिखें का जान दे में, पहले मुझे चार तारीक के बात जवाब कर दोगा है, जनता अंप उस साह था तूसा इस वाद का है कि अखर हमने दिया है जिलेगर के इसलिए मैं आपको बूले रताला जब खुलेगा उसकी जब च ग्रिडी लोग सवा छेत्र के लोग सांती पुंड माहाल में बढ़ चड कर मतदान करें, इसको लेकर मंगलवार को नगर्थाना की और से शहरी छेत्र में फ्लैग मार्च निकाली गई, इसकी अगवाई नगर्थाना प्रभारी सेलेस प्रशाद ने किया, मौके पर SSB के अ अग तावर चौक, नेताची चौक होते हुए भंडारीडी पहुंचा, इस दोरान पूलिस जदीकारियों द्वारा लोगों से आगामी 25 मही को होने वाले ग्रिडी लोग सवा चुनाव के दिन घरों से निकल कर मतदान किंद्र तक पहुँचकर बढ़ चड़ कर मतदान करन करने की अपपील की यानि की 20 प्रतिसत की भारी छूट के साथ सभी प्रकार की अंगरेजी, आयुरुवेदिक एवं OTC रेंज की दवाईयां उपलब्ध है 20 वर्सों से भी जादा अनुभव के साथ आपके अच्छे स्वास्त का रखे ख्याल इसके साथ ही हमारे यहां वर्सप के माध्यम से दवाईयों की होन डिलिवरी धी जाती है वही शहर का नंबर वन गुपता डेंटल क्लिनिक में प्रख्या दंचिकित्सक डॉप्टर प्रतिक्षित अनन्थ ओरल एंड डेंटल सर्जन के द्वारा प्रति दिन सुबह नौ बजे से रातरी नौ बजे तक मुह एवं दातों से संबंधित हर प्रकार का इलाज सफलता पुर्वक किया जाता है पता नोट कर लें गुपता डेंटल क्लिनिक एंड मेडिश्योर मोती ज्वेलर्स के सामने कोर्ट रोड टावर चौक के निकट गिरिडी स्री संजीब टेक्स्टाइल गिरिडी की पहली दुकान जहां एक ही छत के नीचे आपको मिलेगा संपोन रेज जी हां हमारे यहां रेमन, सिया राम, रीड अन टेलर, लिनेन क्लब, सैंचुरी, अर्विन के लावा और भी कई ब्राण की सूटिंग एं सर्टिंग के लावा कई कम्पनिया जैसे स्पार की फ्लू के जीन्स भी उपलब्ध है इसके अलावा हमारे यहां सलवार सूट, रेडिमेड सरारा, गरारा, गाउन, फ्रॉक सूट पीस का फुल रेंज उपलब्ध है इतना ही नहीं इस वेडिंग सीजन आपके लिए यहां है खास कलेक्शन, क्योंकि हम सजाते हैं दूलहा दूलहन को खास अंदाज में तो हॉलसेल रेट में हमारे यहां करे खरीदारी और अपने पैसे एवं समय की बचक अवश्य करें दुर्गपूजा, दिपावली और छट पर्व को देखते वे स्री संजीव टेक्स्टाइल ने लगाया सील कम दामों में यहां कपड़े की खरीदारी करें एक कपड़ों के दामों पर दो कपड़े की खरीदारी करें और फर सीमित समय तक तो देर किस बात की? एक बार अवस्यपधारे स्री संजीव टेक्स्टाइल बड़ा चौक गिरेडी बोड़ो दिर्गावंडव के पीछे से चीवन धारा नर्सिंग हो में आईश्मान योजना के तहद गोल्डन कार्ड धारियों का मुफ्प में बचेदानी का ओपरेशन अर्सिती रोग, हर्णिया, बोल ग्लाडर, पत्री, अपेंडिस के अलावा कई तरह के ओपरेशन की डॉक्तर उत्तम जलान और इस्तरी वो प्रसुती रोग विसे सगे डॉक्तर मनिसा जलान ग्वारा संचाली, इस नर्दिंग भो में 24 घंटे, आपाज काल सेवा, आदुनिक ऑपरेशन इसनर्ट है, एसी तथा नन एसी केविन, जैनल वार्ट, कॉल्पर्सकॉपी, लेप्र दूर्बीन द्वारा पेटी जाज, अर्ट्रा सोनोग्राफी, एक्स्रे मशी, इसी जी, 24 घंटे हार्मेसी, 24 घंटे पैथलोजी वार्ट, पार्सिक की स्विधा उपलब्द है, तो स्वासलाफ के नीज, जीवन भारा नर्दिंग हो, गिरेडी पचमा में डोड, बोडो द लिगा मंटक के पीछे, गिरेडी प्रती सत्मत्तान करने का अगर रखिया गया, वागे पर विश्वा हिंदु परिश्वत के हजारी बाग विभाग मंत्री अनुप यादव, जिला सहा मंधी, शुर्पूजन कुमार महतो, बजरंक दल, जिला सहा सयोजग, गुटु यादव, नगर बजरंक दल सयोजग, उ पूलों और पूर्णा नगर में भी चुलाया गया, कर्मटार्ड अगदोनी में, मरिक तान्ती, उनकर शमाज की और स्यायोजित, पांच वर्ष से कारून निर्भाई पूजा का समापन हो गया, पूजा समीती के साथ यूनी बताया कि यहाँ पूजा वर्ष उनीस सो उन्स चान किया गया, दूसरे दिन सोबार को बनती गई, आज पूजा की समापती में इस पूजा में शार्कन बिहार, छत्यसगर एवं पंजाब, राज्यों में रह रहे लोगी सामन बे, पूजा के सफल आयोजन में पूजा समीती के अध्याक्षन नमीन कुमात तान्ती, सचीन विजाई कुमात परशाद, कोसाध्यर्ष विजाई मरिक, जितेंद्र कुमात तान्ती, बहादूर तान्ती, बनारिशी मरिक समेत, समाज के कही लोग मौजूब थे आज के अन्पे बस इतना ही, तब तक के लिए दीजे, पूरे टीम को इजावदत, नमस्कार